नमस्कार दोस्तों, आज बात करते हैं कि भारत सरकार ने 1 अप्रैल 2023 से सोने के जो गहने हैं यानी गोल्ड ज्वेलरी है उसमें हॉलमार्क यूनिक आइडेंटिफिकेशन यानी HUID को अनिवार्य कर दिया है। यानी इसका मतलब हुआ कि 1 अप्रैल 2023 के बाद सोने से बने हुए गहने और अन्य चीज़ों की बिक्री विदाउट HUID के नहीं हो सकती। यानी कोई भी ज्वेलर 1 अप्रैल 2023 के बाद अब विदाउट HUID आइडेंटिफिकेशन के इसको नहीं बेच सकता। और ये फैसला हुआ है अभी 3 मार्च को ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो BIS की मीटिंग हुई थी, जिसकी अध्यक्षता जो केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल हैं उन्होंने की थी। तो आप पहले समझ लेते हैं कि आखिर ये BIS क्या है। तो BIS है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, जो कि BIS अधिनियम 1986 के द्वारा स्थापित किया गया था और दिसंबर 86 से प्रभाव में आया। जो BIS है ये बेसिकली उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय यानी ministry of consumer affairs, food and public distribution के अंतर्गत काम करता है। और ये ही कोशिश करता है कि भारत में जो विभिन्न उत्पाद हैं गोल्ड सहित और ज्वेलरी सहित, उनकी क्वालिटी भारतीय जो स्टैंडर्ड है उनके अनुरूप रहे, तो इसकी जांच करता है। अब देखते हैं कि ये HUID number क्या है। तो HUID number बिल्कुल उसी तरह से है जैसे आधार नंबर किसी व्यक्ति को दिया जाता है जिससे उसकी पहचान होती है। इसी तरह HUID एक 6 अंकों का अल्फा न्यूमरिक कोड है जिसमें ABCD और 1 2 3 4 इनको मिला के वो एक पूरा कोड जनरेट करेंगे और उस कोड के आधार पर उस ज्वेलर की जानकारी, सोने का वजन, सोने की शुद्धता कहाँ से ली गई है, किस पर्टिकुलर जो टेस्ट सेंटर है उससे इसे चेक किया गया, वो सब जानकारी उस अल्फा न्यूमरिक कोड यानी HUID number में रहेगी। तो कैसा रहेगा ये? तो अब आपको जब भी अब कुछ आप खरीदेंगे कोई भी गोल्ड की सामग्री, जिस तरह से ये कंगन का एक एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं, तो यहाँ पर पहले जो BIS है उसका स्टैंडर्ड का साइन रहेगा यानी ये प्रमाणित है। फिर उसके बाद दूसरे नंबर पर यहाँ पर रहेगा कि उस गोल्ड में कितने कैरेट का गोल्ड है, ये भी प्रमाणित किया जाएगा। उसके बाद किस सेंटर से इसे हाल मार्किंग की गई है यानी किस सेंटर में इसे टेस्ट किया गया है उसका निशान रहेगा। उसके बाद चौथे नंबर पर HUID का इसमें साइन रहेगा। यानी एक जो अब आप कंगन या सोने की ज्वेलरी जो भी कुछ खरीदेंगे उसमें ये चार निशान मौजूद रहेंगे। तो ये जो चार निशान मौजूद रहेंगे ये बेसिकली चार, जैसा मैंने आपको बता दिया, पहला निशान का अर्थ है भारतीय मानक ब्यूरो यानी BIS मार्क, दूसरे का अर्थ है कि इसमें कितने कैरेट सोना है, तीसरे का अर्थ है किस सेंटर से ये टेस्ट किया गया है और चौथा है HUID कोड। तो ये सभी जानकारी इसमें रहेगी। चलिए आगे देखते हैं उद्देश्य क्या है, HUID का उद्देश्य क्या है। तो जो हॉलमार्क यूनिक आइडेंटिफिकेशन है, ये एक बहुत ही सुरक्षित सिस्टम बनाया गया है जिसका उद्देश्य है सोने में किए जाने वाले या गहनों में किए जाने वाले जो फ्रॉड है उसकी जांच करना। और इसके देखिए ध्यान ये रखें कि इसमें सोने के हर टुकड़े पे HUID number रहेगा, जिससे उसे ट्रेस करना, समझना, उसकी क्वालिटी को समझना, किस टेस्ट सेंटर से उसे टेस्ट किया गया है, ये सब बहुत आसान हो जाएगा। और इसमें ज्वेलर का रजिस्ट्रेशन भी होता है। अब देखते हैं कि हॉलमार्क प्रक्रिया आखिर क्या है। तो देखिए, सोने की शुद्धता और सुंदरता को प्रमाणित करने की प्रक्रिया को हॉलमार्किंग कहा जाता है। हॉलमार्किंग बेसिकली प्रमाणित करता है कि सोना जो आभूषण है वो भारत में जो सोने के मानक हैं उनके अनुरूप है या नहीं। ठीक है, जैसे अगर हम उदाहरण के लिए समझना चाहें तो अगर किसी भी सोने के जेवर पर, ज्वेलरी पर 22 कैरेट लिखा हुआ है तो इसका अर्थ हुआ कि उस ज्वेलरी, वो ज्वेलरी 22 कैरेट सोने की बनी हुई है। और 22 कैरेट मतलब 24 कैरेट सोने में से 22 कैरेट वो सोना है और बाकी जो दो भाग हैं उसके वो मिश्र धातु है। अब हॉलमार्किंग कैसे होती है? तो देखिए, BIS ज्वेलर्स को लाइसेंस देता है। वे BIS से मान्यता प्राप्त किसी भी आभूषण और हॉलमार्क सेंटर से हॉलमार्किंग करा सकते हैं अपने किसी भी आभूषण की, और उसके बाद फिर उन्हें हॉलमार्क दिया जाता है, जिससे प्रमाणित होता है कि ये जो लिखा गया है इस, इसके अंतर्गत वो सब सही है। अब BIS हॉलमार्क, तो BIS हॉलमार्क उनसे लाइसेंस प्राप्त लैब में से कहीं एक जाकर ज्वेलर को टेस्ट कराना पड़ते हैं। फिर वो जो टेस्ट लैब है वो उस ज्वेलरी को प्रमाणित करता है कि इसमें कितने कैरेट शुद्धता है, फिर ज्वेलर का उसमें निशान डालता है, हॉलमार्क सेंटर का निशान डालता है। तो इस तरह से काफ़ी प्रमाणित कर दिया जाता है। और चार निशान जो कौन से रहेंगे वो मैं आपको बता ही चुका हूँ। इसमें भारत, भारतीय मानक ब्यूरो यानी ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का मार्क रहेगा, कितने कैरेट का सोना है वो रहेगा, हॉलमार्क सेंटर की पहचान रहेगी और HUID code रहेगा। इसमें एक चीज़ और ध्यान रखिए कि जो आप स्वयं भी उस हॉलमार्क से, HUID से किसी भी सोने की शुद्धता को पहचान कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना ये होगा कि BIS का जो केयर मोबाइल ऐप है उसे डाउनलोड करिए। उसके बाद बहुत सारे उसमें इंस्ट्रक्शन दिए हैं, उनका पालन करके आप अपने स्वयं के HUID number से कोई भी जो, जो गोल्ड ज्वेलरी रहेगी उसका सत्यापन कर सकते हैं, उसे समझ सकते हैं कि ये कहाँ से बना है, किस सेंटर से पास हुआ है, कितने कैरेट की इसमें सोना है, सारा कुछ खुद ही स्वयं भी जांच कर सकते हैं। अच्छा, अब इसमें थोड़ा सा ध्यान रखिए कि एक शब्द है सोल्डरिंग। तो सोल्डरिंग बेसिकली क्या होती है? तो देखिए ध्यान रखें कि 24 कैरेट यानी शुद्ध सोने का कोई भी जेवर वगैरह नहीं बनाया जा सकता, उसमें कुछ धातुओं को मिक्स करना पड़ता है, जिससे आसानी से उसे वो मोड़ सकें और उसमें कुछ उसके आभूषण बना सकें। तो मूल रूप से टिन, लेड, जिंक वगैरह धातुओं का इस्तेमाल किया जाता है सोने के जेवर बनाने के दौरान, और इसे सोल्डरिंग कहा जाता है और ये मान्यता प्राप्त है, ये इसे मान्यता प्राप्त है। और आमतौर पर ऐसा मान के चला जाता है कि 20 से 20 परसेंट, कहीं 10 परसेंट, पंद्रह परसेंट के आसपास इस्तेमाल किया जाता है अन्य धातुओं को गोल्ड के साथ। फिर एक टर्म इस्तेमाल होता है कि 916 कैरेट गोल्ड क्या होता है। तो देखिए क्या है कि गोल्ड की जो शुद्धता है, मतलब सोने की शुद्धता है, उसके आधार पर उसे 24 कैरेट, 23 कैरेट, 18 कैरेट वगैरह में बांटा जाता है। और जब किसी भी सोने को 22 कैरेट गोल्ड यानी BIS 916 सोना कहा जाता है, तो इसका अर्थ होता है कि सोने में 22 कैरेट गोल्ड है और 916 का अर्थ होता है कि यहाँ पर 90.6% ये शुद्ध सोने का इस्तेमाल किया गया है और जो बाकी आठ लगभग 9% है वो है कोई भी धातु, जिंक, लेड या टिन वगैरह। तो इस तरह से उसे बताया जाता है। अब हॉलमार्क ज्वेलरी खरीदने के लाभ ये होते हैं, लाभ ये होंगे कि देखिए बहुत सारे ज्वेलर्स, बहुत सारे ग्राहकों को क्लियर बताते नहीं है कि कितने परसेंट सोने का इस्तेमाल कर रहे हैं वो, और फिर जब वो बाद में रीसेल करने जाता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम आती है उसके साथ। लेकिन जब आप हॉलमार्क HUID गोल्ड खरीदेंगे तो उसमें एक एक चीज़ स्पष्ट मेंशन होगी, तो इसे रीसेल करते समय आसानी होगी, इसे रख के लोन लेने में आसानी होगी। यानी कुल मिला के HUID जो नंबर है, हॉलमार्क यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है, इसके माध्यम से एक तो फ्रॉड रुकेगा, दूसरा सोने की बढ़िया रीसेल मिल पाएगी, तीसरा चीज़ है कि कोई भी धोखा वगैरह नहीं हो सकता इसमें, और चौथी चीज़ है कि लोन लेने के समय भी आसानी होगी। तो कुल मिला के ये है जानकारी HUID की, जो 1 अप्रैल 2023 से लागू होने वाला है सभी गोल्ड ज्वेलरी पे। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।